आपके पास redmi note 13 है, 13 pro, 13 pro plus कोई भी फ़ोन है तो यहाँ पे आप control center customize कैसे कर सकते हैं। ये आपका control center है, तो इसको कस्टमाइज़ करने के लिए आपको क्या करना है, सबसे पहले तो आप सेटिंग पे जाएंगे और यहाँ पे नोटिफिकेशन एंड control center पे क्लिक कर लेंगे। control center का स्टाइल यहाँ से आप चेंज कर सकते हैं। पुराने वाला वर्जन लगाना है तो ये वाला लगा लेंगे, ऐसा आपको दिखेगा। न्यू वाला लगाना है तो न्यू लगा लेंगे, ऐसा दिखेगा। ठीक है, तो ये हो गया कि आपका control center स्टाइल। अब कस्टमाइज़ करना है तो पेन पे क्लिक करेंगे। पेन पे जाने के बाद यहाँ पे आ, हम अपने काम की चीज़ों को ऊपर रख लेंगे। जैसे कि मेरे को ये ऊपर रखना है, कास्ट करती हूँ मैं फ़ोन अपने टीवी से। रिकॉर्डर मेरे को ऊपर रखना है, इसके साथ मैं स्क्रीनशॉट रखूँगी। ऐसे करके आप इसको अरेंज कर लेंगे। ये हॉटस्पॉट मेरे को नेटवर्क के साथ ही चाहिए ऊपर, तो मैं यहाँ पे सबसे पहले हॉटस्पॉट रख लूँगी। और यहाँ पे आपका ब्लूटूथ हो गया, एरोप्लेन मोड हो गया, तो नेटवर्क वाले जितना भी सिस्टम है सबसे ऊपर रख लूँगी। ऐसे करके आप यहाँ पे अरेंज कर लेंगे। कोई बटन यहाँ से हटाना है तो माइनस पे क्लिक कर लेंगे, ठीक है। और ये जो बटन है एम आई रिमोट वगैरह ऐड ऑन करके यहाँ पे आप रख लेंगे। तो फर्स्ट सेकंड थर्ड ये आप कर लेंगे, इसके बाद डन पे क्लिक कर लेंगे। तो देख सकते हैं कि control center आपका आपके अकॉर्डिंग कस्टमाइज़ हो गया है। तो ऐसे करके आप सेटअप कर लेंगे। बाकी इन चीज़ों को आप आ, ये जो हैं ऐसे करके और सेटअप कर लेंगे, लेकिन इन चीज़ों को आप नहीं हटा सकते। बाकी ये सारे बटन हैं छोटे वाले, इनको आप अरेंज कर सकते हैं। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए नमस्कार।